नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। आज का यह वीडियो किसी भी पक्ष की तरफ नहीं है, चाहे बीजेपी हो, चाहे शिवसेना हो, चाहे आपका कांग्रेस हो, चाहे आपका राष्ट्रवादी हो, कोई भी पक्ष हो, हम उसकी तरफ नहीं है। हम सिर्फ किसानों के बारे में खेती के अंदर 2024 के अंदर क्या बदलाव हो सकते, उसमें एक प्रथम विषय राजनीतिक इसलिए रखा गया है क्योंकि राजनीतिक के साथ साथ हम इसमें आर्थिक, तकनीक और वैचारिक पहलू भी जानने वाले, जिससे हमारे खेती के अंदर जितना हमारा सटीक अंदाज होगा उतना ही हमारा प्लानिंग जबरदस्त रहेगा। और प्लानिंग अगर अच्छा रहा तो भाई जो कुछ गलत होता है ना उससे बचने का रास्ता भी पहले से तय होता है, तो इसलिए प्लानिंग बहुत जरूरी है। तो पहले राजनीतिक के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई पक्ष कौन सा भी हो, आपको एक पहले बात बता देता हूँ, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, मैं मेरे विचार आपको पहले समझा देता हूँ कि भाई हम किसानों की जो भी बाजू पकड़ता है, जो भी पक्ष पकड़ता है, वो कौन सा होता है, वो विरोधी पक्ष होता है, मतलब ऑपोजिशन वाले होते हैं। जो सत्ता में बैठते हैं वो किसानों के बारे में ज्यादातर सोचते नहीं। इसके पीछे का कारण रियलिटी अगर आप सोचे, चाहे वो कौन सा भी पक्ष हो, आप देखना जो सत्ता में आता है वो चुप बैठ जाता है किसानों के पक्ष प्रश्नों के ऊपर। अभी क्यों, और सिर्फ सत्ता में आने के लिए हमारे प्रश्नों का इस्तेमाल किया जाता है। इसका अर्थ बताता हूँ। अभी देखो जो मा, मार्केट में या फिर हमारे इस 2023 के साल में आप देखो टमाटर के रेट ज्यादा बढ़ गए, टमाटर के रेट ज्यादा बढ़ गए तो बाहर से टमाटर मंगवाया गया, सोयाबीन हार्वेस्टिंग से पहले सोयाबीन मंगवाया गया। और, और यहाँ पे अब कल की ही न्यूज है कि भाई प्याज प्याज का एक्सपोर्ट बंद करा गया है एक लगभग 30 मार्च 2024 तक। अभी ये क्यों कर रही है सरकार? तो भाई सिंपल वाली चीज है, जो आम किसान है, जो आम लोग है, उनको खाना सही दाम पे मिले ऐसा, ठीक है। फिर किसान किसान की जिंदगी नहीं है कि उसको भी कुछ तो मिलना चाहिए, उसकी जो लागत है वो तो निकलनी चाहिए, वो तो निकल नहीं रही, और ये हमारे बारे में सोच क्यों नहीं रहे? इसका कारण बताता हूँ भाई, हर कोई इस दुनिया में स्वार्थी है, ये बात तो पहले पकड़ लो। स्वार्थ हर किसी के पीछे पड़ा हुआ है। तो सबसे पहला स्वार्थ राजनीतिक दलों का क्या होता है, वोट होते हैं। आपकी वोटिंग पावर जहाँ पे ज्यादा है वहां पे उनका ध्यान होता है। अभी गवर्नमेंट के पास, सरकार के पास बहुत सारे डेटा होते हैं, उनके पास सब कुछ है कि भाई हमारे भारत में कितने किसान हैं, कितना किसानों के परिवार में, एक एक परिवार में कितना सदस्य है, मतलब किसानों से आने वाला वोटिंग पावर और बाकी का आने वाला वोटिंग पावर, इन दोनों के कंपैरिजन में अभी किसानों का वोटिंग पावर बहुत ही कम हो गया है। और इसीलिए इतने धड़म से भाई आप यदि याद करोगे, जो भी थोड़े बुजुर्ग लोग हैं, ज्यादा आयु वाले लोग हैं, वो याद करेंगे कि भाई पक्ष कौन सा भी हो, चाहे कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, सत्ता में कोई भी हो, जैसे ही इलेक्शन नजदीक आते हैं सबके हितों में निर्णय लिए जाते, सबको खुश किया जाता है कि भाई जिससे क्या हो वो अगले साल के लिए चुनाव में आ सके। लेकिन इस साल ऐसा कुछ चित्र दिखाई क्यों नहीं दे रहा है, इसके पीछे का यही कारण है, हमारा वोटिंग पावर कम हो गया है। तो इसीलिए आज के बाद ये सोचना छोड़ दो कि भाई ये आएगा तो ये होगा और वो आएगा तो ये होगा। कोई भी आएगा तो हमारा कुछ भी ये आ, सोचने वाले नहीं है, क्योंकि हमारा वोटिंग पावर कम है। और दूसरी एक बात बता देता हूँ, हमारे मन में रहता है कि भाई अगर हम बनाएंगे नहीं, खेती नहीं करेंगे तो वो खाएंगे क्या। अगर ये चीज अगर सचमुच इन लोगों को रियलाइज करके देनी है तो सिंपल वाली बात है, इनको एक झटका देना पड़ेगा, जो कि आप दे नहीं सकते, क्योंकि किसानों में एकता और यूनियन दिखाई देती नहीं है, इसका ही है फायदा उठाते हैं। तो इसके ऊपर भी आपके सोच विचार चाहिए, जो comment बॉक्स में आप दिखा सकते हो। साथ ही साथ अभी आपको पता चल गया है, ठीक है, तो राजनीतिक दल कौन सा भी आए वो हमारे बाजू में रहता ही नहीं, हमारे बाजू में तो वो ओपोजिशन वाला रहता है जो कि किसी काम का नहीं रहता है। ये हर साल होने वाली बातें हो गई। तो राजनीतिक स्वरूप से हमारा 2024 में खेती के अंदर कोई भी चुनाव लड़के आ जाए, कोई भी आ, किसी को भी जीत मिल जाए, कोई भी हमारे फायदे का रहने वाला नहीं है, ये बात आप पहले तय कर लो। इसीलिए आपका फोकस, आपका जो भी फोकस है खेती के अंदर होना चाहिए कि भाई फुल, भाई देखो हमारा बिजनेस है, हमारा पेट कौन भरता है, खेती भरता है। तो खेती के अंदर जो भी बदलाव होने वाले हैं वो आपके मन में पहले से तैयार होने चाहिए कि ये बदलाव हो सकता है, ये पॉजिटिव हुआ तो ये होगा और निगेटिव होगा तो ये होगा। तो इसके ऊपर आपके ध्यान होना चाहिए, ना कि भाई फिजूल की बातों के ऊपर, इसमें ये सेक्टर में ये बदलाव होगा, उस सेक्टर में ये बदलाव होगा, उससे आपको कोई लेन देन नहीं है। तो वही वाली चीज आपको कंसंट्रेशन बढ़ाना होगा, जो 2024 में भाई देखो हर एक के जिंदगी में एक टर्निंग पॉइंट आता है, तो वो जो टर्निंग पॉइंट आने वाला है वो 2024 रहने वाला है। 2024 में जो संभल गया भाई उसकी कहते हैं ना उसकी तो चांदी हो गई। तो उस तरीके से ये चीज होने वाला है। इसके पीछे के कई कारण है। आप देखो अभी किसानों के हित में कितने अच्छे निर्णय लिए जा रहे हैं आपके सामने, ठीक है। अभी वो निर्णय क्यों लिए जा रहे हैं वो तो बात भी मैंने बता दी। अब वो निर्णय इतने धड़ाम से लिए जा रहे हैं, तो आप एक इमेजिन कीजिए भाई अगर एक्चुअल में जीत गए तो भाई कितने टेंशन वाली चीज हो जाएगी, ये भी बात समझना है। तो इसीलिए आपको इस बात के ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करना है, मैं नहीं बोल रहा हूँ इनके ऊपर फोकस क्यों नहीं करना है, इनसे रिलेटेड आप कुछ भी चीजें करोगे ये तो उसका कुछ ना कुछ नुस्खा निकाल लेंगे। तो करे कैसे, तो हमने एक वीडियो बनाया था इसी बात के ऊपर, भाई आसमान और सुल्तान दोनों से कैसे लड़े। सुल्तान यानी कि राजनीतिक चीजों से हमारी फसलों को कैसे बचाया जाए, मार्केट में क्या क्या स्ट्रेटजी अपना से, अपनाने से। अभी कुछ किसान कहेंगे यार ये ऐसा नहीं होता है, इनसे कौन नहीं बच सकता, भाई बच सकता है, हमने वीडियो में बताया है, आप जाके वहां पे डिटेल में देख सकते हो। यहाँ पे हमें बहुत सारे पॉइंट भी कवर करने हैं जो कि 2024 में खेती के अंदर होने वाले। तो 2024 में खेती के अंदर सबसे पहले पॉइंट को हम कवर कर लेते हैं, एंड कर देते हैं कि भाई राजनीतिक दलों में बीजेपी आए या फिर कांग्रेस आए, किसानों का हित ऑपोजिशन वाले देखते हैं जो कि किसी काम के नहीं है। तो इसीलिए इनका विचार करना छोड़ देना है आपको। इनका विचार यही करो कि भाई और भी बदतर सिचुएशन हो गया। अभी देखो केएसके कृषि सेवा केंद्र वालों के ऊपर भी पंजा कसा जा रहा था, अभी दो कदम पीछे हो गए। हमारे ऊपर भी जो राकेश टिकैत जी का आंदोलन हुआ उसके ऊपर भी दो कदम पीछे हो गए। दो कदम पीछे होना मतलब आप समझ जाओ, कोई भी बड़ी छलांग लगानी है तो दो कदम पीछे हुआ जाता है, फिर छलांग, वो छलांग अच्छी भी हो सकती है, वो बात अलग है, बुरी भी हो सकती है। तो इसके ऊपर विचार करना है आपको, ठीक है। कॉर्पोरेट Farming इसमें बढ़ सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। अब जिस तरीके से Farming हो रही है उसमें जो भी Farming हो रही है भाई 90% तो केमिकल Farming है, ठीक है, और 10% जो है वो आपका Organic farming है। अभी यहाँ पे एक चीज बताता हूं मैं आपको, ठीक है। अभी केमिकल Farming के अंदर आपको बात भी पता है, आप भी रियलाइज कर रहे हो कि भाई कितने भी दवाइयां डाल ले कुछ भी हो नहीं रहा है, ना कीटकों के ऊपर ना रोगों के ऊपर, ठीक है। फर्टिलाइजर में भी आपको अलग अलग चीजें दिख रही है, सिर्फ बजट बढ़ता जा रहा है, बाकी कुछ नहीं। हमारी लागत बढ़ती जा रही है, जो भी एक मुनाफा है वो कम हो रहा है केमिकल Farming के अंदर। तो केमिकल Farming का तो कुछ और भी ज्यादा बातें बदतर हो सकती है, इसलिए हम भी प्रयास कर रहे हैं कि भाई अल्टरनेटिव ढूंढे जाए, जैसे गाय का दूध हो गया, गोमूत्र हो गया, राख हो गया, खली हो गया, ऐसे कई नुस्खे हम ज्यादातर ढूंढ रहे हैं आपके लिए कि ज्यादा से ज्यादा आपको अल्टरनेटिव मिल सके। और वो अल्टरनेटिव हम ऐसे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि जिसके ऊपर कोई किसी भी कंपनी का कब्जा ना हो, खली के ऊपर किसी का कब्जा नहीं, दूध के ऊपर नहीं, गुड़ के ऊपर नहीं, राख के ऊपर नहीं। तो इस तरीके से हमें अल्टरनेटिव ढूंढने हैं। अभी Organic farming के अंदर क्या हो रहा है, Organic farming के दो प्रकार आते हैं। Organic farming के दो प्रकार आते हैं, एक तो भाई दिखाने के लिए और एक एक्चुअल कर रहे हैं वो लोग। जो एक्चुअल कर रहे हैं ना Organic farming, जो ऑर्गेनिक फूड बनाकर बेच रहे हैं, तो वो भी ज्यादा फायदे में नहीं, क्योंकि उनको जो कस्टमर बेस है Organic farming वालों का वो भी कम है। और जो दो दूसरे प्रकार के जो लोग हैं ना, जो एक्चुअल में भाई ईमानदारी से Organic farming करने वालों की बात नहीं कर रहा, जो ईमानदारी से ऑर्गेनिक Farming करके सचमुच का ऑर्गेनिक बेच रहे, वो तो अच्छा कार्य कर रहे हैं, लेकिन उनके पीछे जो लोग बिजनेस बनाकर आगे बढ़ रहे, अभी बिजनेस कैसे बना रहे बताता बता रहा हूँ। अभी ये ऑर्गेनिक वाले केमिकल वालों को विरोध कर रहे हैं, 2024 में क्या हो सकता है, तो ये ऑर्गेनिक वाले क्या करेंगे, केमिकल से सभी त्रस्त हो जाएंगे, केमिकल को खत्म करने की सोचेंगे। और यही सोच मेरी भी है, क्योंकि सचमुच वही बात हो रही। तो हम ऑर्गेनिक की तरफ जा रहे हैं। तो अभी ऑर्गेनिक की तरफ जाते वक्त एक ही बात आपको समझना है कि भाई अब फिर से कंपनी वाला फंडा यहाँ पे नहीं अपनाना है। कंपनी वाला फंडा फिर से अपना लिया तो और 100-200 साल के लिए गड़बड़ हो जाएगा। तो अभी शुरुआत में ही अगर ऑर्गेनिक Farming को अच्छे नजरिए से लेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। जितना हो सके अगर Organic farming करना चाहते हो तो जेन्युइन कीजिएगा। जेन्युइन मतलब कैसा कि ज्यादातर कंपनियों के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है। ये कंपनी का ये बायो फर्टिलाइजर आया या फिर कोई टॉनिक आया, वो बॉटल लेना है, बॉटल के पीछे नहीं भागना है, बोरियों के पीछे नहीं भागना है। अपना जो फॉर्मूला है वो खुद बनाना है या फिर सीखना है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। अभी ये बिजनेस हो रहा है ऑर्गेनिक Farming का, कैसे हो रहा है? Organic farming दिखाओ, Organic farming का महत्व बताओ, और हम Organic farming को टिकाने के लिए ये प्रोडक्ट आपको दे रहे हैं। हमारा ह्यूमिक काम करता है, हमारा टॉनिक काम करता है, हमारा फर्टिलाइजर काम करता है, हमारा ये काम करता है। इन सभी चक्कर में आपको फंसाया जाएगा और अभी उसकी शुरुआत भी आपके सामने है। भाई देखो, मैंने ऑर्गेनिक में जितने भी आज तक प्रोडक्ट बताए, डायरेक्ट फॉर्मूला बता दिया है। खली का कोई है क्या, ऑयल केक जो मिलता है वो डायरेक्ट ऑयल मिल में मिलता है, कोई भी बिचौलिया नहीं है उसमें। दूध भाई बिचौलिया नहीं है, गुड़ बिचौलिया नहीं है, राख बिचौलिया नहीं है। तो इस तरीके से हम अल्टरनेटिव अगर ढूंढते जाएंगे एक एक चीज का, तो भाई बिचौलिया मत रखना। जैसे आप चाहते हो ना कि भाई मैं अगर मेरा खेत के अंदर जो भी उत्पादन होता है वो बेचने जाता हूँ तो बिचौलिया नहीं होंगे तो मेरा फायदा बढ़ेगा। तो यहाँ पे सबसे पहला तो भाई प्रोडक्शन, ठीक है ना, हमारे पास दो चीज होती है, एक प्रोडक्शन और एक मार्केटिंग, ठीक है ना, हार्वेस्टिंग, ठीक है ना। तो प्रोडक्शन के अंदर बिचौलिया खत्म कर दिया तो भाई मार्केटिंग में भी कर सकते हो। अगर प्रोडक्शन के अंदर ही बिचौलिया खत्म नहीं कर सकते, आगे क्या करोगे? ये चीज रियलिटी। और एक चीज डिपेंडेंसी, भाई हम जिनके ऊपर डिपेंडेंट है ना वो इतने ईमानदार लोग नहीं है कि भाई हमें ईमानदारी से सब परोसेंगे। उसका उदाहरण आज केमिकल Farming के अंदर हमें दिख रहा है, इनको कोई लेन देन नहीं, सिर्फ पैसे बढ़ रहे जा रहे हैं प्रोडक्ट के नाम पे। तो इसीलिए Organic farming के अंदर आते वक्त इन चीजों का बहुत ख्याल रखिएगा, आपके आने वाली दो तीन नस्लें अच्छी निकल जाएगी अगर इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करोगे। किसी भी कंपनी के ऊपर डिपेंडेंट मत रहो, अपना फॉर्मूला खुद सीखो और खुद अप्लाई करो। अगर इस तरीके से नहीं तो क्या होगा, 2024 की ही बात कर रहा हूँ, खेती के अंदर क्या बदलाव हो जाएगा, Organic farming का जो अंदर प्रोडक्ट आते हैं ना उसकी बाढ़ आ जाएगी, और अभी भी बाढ़ आने की संभावना ज्यादा है, तो ये बाढ़ नहीं आना देना चाहते। तो ये जो भी फॉर्मूले होते हैं बहुत ही आसान रहता है। मैं कुछ चीजें आपको यहाँ पे बताऊंगा ना, आप जो ह्यूमिक इस्तेमाल करते हैं लिग्नाइट वाला, भाई वो केमिकल प्रिपरेशन, केमिकल प्रोसेस से बनता है। अभी ये बोला तो भाई गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये वाला चीज है, इसलिए समझदारी के साथ अध्ययन बहुत जरूरी है, स्टडी बहुत जरूरी है। और ऑर्गेनिक Farming के अंदर आना चाहते हो तो बहुत ही ज्यादा एडवांस। अभी देखो कुछ लोग कहते हैं भाई केमिकल Farming के अंदर तो बहुत सारे केमिकल है, उनका अध्ययन करो फिर उसका ये करने से अच्छा है भाई ऑर्गेनिक Farming आसान है। भाई उल्टा केमिकल Farming से दस गुना मुश्किल है आपका Organic farming, दस गुना, क्योंकि केमिकल Farming के अंदर जो केमिकल है उनके ऊपर आपको ज्यादा प्रेशर देने की जरूरत नहीं है, पहले से ही research हो चुका है, प्रोडक्ट अवेलेबल है, तो इसीलिए केमिकल Farming के अंदर आपको ज्यादा तक तकलीफ नहीं। Organic farming के अंदर ज्यादा तकलीफ इसलिए है क्योंकि भाई बहुत सारा research भी बाकी है और जो प्रोडक्ट हम इस्तेमाल करेंगे, जो फॉर्मूला जो हम, हम इस्तेमाल करेंगे वो कितना इफेक्टिव है, कितना इनइफेक्टिव है, इसके ऊपर अभी बहुत सारा कार्य भी बाकी है। तो शुरुआत कर रहे हो तो डिपेंडेंसी मत रखो, वरना खत्म हो जाओगे। अभी केमिकल Farming अगर हमने ऐसे ही कंटिन्यू की तो जो हमारा आर्थिक स्तर है वो नीचे चल जाएगा। खेती के अंदर पहले जैसा, अभी देखो अभी चर्चा कैसे चालू हो रही है, उत्पादन कम कर दो यार, उत्पादन बढ़ा है तो आनंद होना चाहिए, एक्सपोर्ट को बढ़ाना चाहिए, ठीक है, लेकिन उत्पादन कम करने की बात कर रही है जो कि बहुत ही बुरी चीज है हमारे खेती के लिए। अभी देखो प्याज का एक्सपोर्ट बंद किया है, मतलब क्या, उत्पादन कम कर दो, मार्केट में रेट डाउन हो जाएगी, ये बात ध्यान में रखिएगा। प्याज का उदाहरण दिया है। तो आर्थिक स्तर जो किसानों का है वो जैसे जैसे नीचे जाएगा वैसे वैसे तकनीकें कहाँ से इस्तेमाल करेंगे, जो टेक्नोलॉजी वो कहाँ से इस्तेमाल की जाएंगी। भाई अगर आर्थिक स्तर मजबूत होगा तो ही टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा, ज्यादा पैसे आएंगे तो ही ट्रैक्टर वगैरह खरीदेंगे, उसके ऊपर चलने वाले यंत्र खरीदेंगे। अगर पैसा ही नहीं आएगा तो कहाँ से ट्रैक्टर खरीदेंगे? अगर ट्रैक्टर की ही किस्त नहीं जा रही तो उसके ऊपर मिलने वाले इक्विपमेंट्स, उसके ऊपर क्या खर्चा करेंगे? तो ये रियलिटी है। इसीलिए आर्थिक स्तर किसानों का कैसा नीचे जाने वाला है ये भी बहुत ही जरूरी बात है, और वो नीचे ही जाने वाला है क्योंकि प्रोडक्शन सरप्लस ही होता है। अभी इतना इतना ज्यादा बेमौसमी बारिश हो गया, इतना नुकसान हो गया है, फिर भी प्रोडक्शन अच्छा हो रहा है। तो यही वो चीज है कि जो ये रेट को रोक रही। तो इसका मतलब ये है कि भाई प्रोडक्शन कम कर दे, तो बिल्कुल भी नहीं, प्रोडक्शन तो आपको निकालना ही है, लेकिन बजट में रहकर। अभी यहाँ पे काम की चीज यही पे निकल के आती है कि हमारा जो बजट है वो जितना कम हो सके उतना बजट कम करना है, चाहे वो लेबर प्रॉब्लम आ सकता है, चाहे वो आपका पेस्टिसाइड का या फिर फर्टिलाइजर का कुछ भी कॉस्टिंग लग सकता है। तो आपको बजट फ्रेंडली आपको रहना है, इतना ध्यान में रखना है। आपका बजट जितना कम रहेगा उतना आपका मुनाफा आपके हाथ में रहेगा। यही वाली चीज आपको आगे लेके जा सकती है। लेकिन मुझे पता है कि भाई अभी देखो हमारे सब्सक्राइबर कितने हैं, ढाई लाख के, कोई बात नहीं, तीन लाख भी हो सकते, चार लाख भी हो सकते। और किसानों की संख्या कितनी है? बहुत सारी है। तो कितने किसान यूट्यूब वगैरह देखते होंगे? बहुत सारे किसान देखते होंगे। किसानों की संख्या कई गुना ज्यादा है, ये तो ये कुछ पॉइंट में निकलेगा। फिर भी इसमें से भी ये ढाई लाख में भी मैं अध्ययन करता हूँ भाई, फिफ्टी परसेंट लोग ही ऐसे होंगे जो कि इन चीजों को अच्छे से समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हाँ भाई ये बंदा कुछ कह रहा है, इसमें क्या हो सकता है क्या नहीं, जो कि अभी मुझे देख रहे हैं, ठीक है ना। तो आप लोग उनमें से हो कि जो भाई समझने की तो कोशिश कर रहे हो कि ये बंदा कहना क्या चाहता है, आगे क्या होने वाला है। वरना कोई लोग होते हैं भाई हमें कोई लेन देन नहीं, मेरे फसल में विल्ट आया है मैं उसी के पीछे भागूंगा, और वो नीचे अपने पैरों के पीछे, पैरों के नजदीक देखने के कारण उसे दूर का दिखाई नहीं देता और आगे गड्ढा होता है, गड्ढे में गिर जाते हैं। इसीलिए दूर का सोच बहुत ही जरूरी है। ये फिफ्टी परसेंट ही किसान है। मतलब देखो जो अभी आ, किसान देख रहे, अगर वो इन सभी चीजों के ऊपर अगर अच्छे से आ, दिमाग लगाए, अभी इसमें से कुछ आउटपुट कम निकल सकता है, लेकिन भाई एक बीज बो रहा हूँ उसका ऊपर आप आज दिन भर तो सोचिए, आपको पता चल जाएगा मैं कितनी बातें कह रहा हूँ। आपके स्वार्थ की बातें देखिए, ये ही कह रहा हूँ मैं। लेकिन स्वार्थ का भी एक तरीका होता है, आ, मतलब किसी से छीनने से अच्छा भाई अपना ही स्ट्रैटेजी एकदम तगड़ा वाला रखिए, अपना मेहनत का तो कम से कम हमें मिलना चाहिए, इस तरीके से हमें रखना है। तो तकनीकें कम डेवलप होगी किसानों से, किसान किसानों की आर्थिक स्थिति कम हो जाएगी तो तकनीक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी कम हो जाएगा, या फिर उसकी जरूरत भी पड़े तो भाई लागत बढ़ जाएगा। अभी यंत्रों का सहायता से खेती किया जा रहा है, लेकिन यंत्र खरीदने के लिए या फिर यंत्रों का जो भी भाड़ा होता है वो देने के लिए भी तो पैसा चाहिए, तो यहाँ पे ये गड़बड़ हो जाएगा। अगर किया भी तो लागत बढ़ जाएगा, फिर वहां पे भी गेम होता है। ये भी सब चीजें मैनुअली भी करते हैं तो मैनुअली भी महंगा जाता है। तो यहाँ पे हम बहुत बड़े ट्रैप में आ सकते हैं टेक्नोलॉजी के अंदर। हालांकि टेक्नोलॉजी अपग्रेड भी हुआ, अच्छा भी हुआ, तो और भी प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। प्रोडक्शन बढ़ा, आपको पता है मार्केट में सप्लाई ज्यादा हुआ, रेट कम होते हैं, ठीक है ना, और डिमांड ज्यादा बढ़ा तो भाई रेट बढ़ जाते हैं, ठीक है ना। तो इसी तरीके से अभी वैचारिक के बारे में बात करते हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है जो कि यहाँ तक जो भी किसान देख रहे हैं ना, वो सब वैचारिक कीड़े हैं, और ये कीड़े बहुत अच्छे होते हैं। वैचारिक आपका बुद्धिमत्ता चलना चाहिए कि भाई सोच विचार चलना चाहिए कि भाई क्या हो रहा है, आगे क्या हो सकता है और हमें करना क्या है। ये चीजें दिमाग में जरूर होनी चाहिए, जिससे आपका भविष्य में फायदा ही होगा। तो वैचारिक चीजों में अगर कहने चाहे तो भाई जो भी नेक्स्ट जनरेशन है उनको थोड़ा डाइवर्ट किया जा रहा है। अभी देखो बहुत सारे आंदोलन चलते हैं, बहुत सारे युवाओं का दिमाग कहाँ पे चला जाता है, एक तो आंदोलन में चला जाता है, ठीक है, दूसरा आजकल के आजकल के जो जवान है उनका दिमाग कहाँ पे जाता है, एक तो जॉब सर्च कैसे करे, ठीक है, यहाँ पे आ, कुछ बिजनेस की बातें किए जाते हैं तो भाई बिजनेस के कोर्सेज वगैरह इनसे भी लूटमार होती रहती है, कोई असल में, ठीक है ना, ये वाली चीज होती है। आ, इससे भी ज्यादा बहुत सारी चीजों में, मतलब हमारी जो त्योहार होते हैं, त्योहार अच्छे होते हैं लेकिन उसके लिए टाइम कितना देना चाहिए ये भी बहुत जरूरी है। हमारा ज्यादा टाइम भी गया तो वहाँ पे गड़बड़ होता है, तो हमारा जो टाइम है वो वेस्ट किया जा रहा है। मैंने पहले भी बताया था, मार्केटिंग वाला एक वीडियो बनाया था, मार्केटिंग वाले आपको कभी फंसा नहीं पाएंगे, इसका इसके ऊपर एक बहुत ही बढ़िया वीडियो बनाया था। वो उस वीडियो में मैंने क्या बताया था कि भाई आपका समय खाया जाता है और समय के बदले उनको मुनाफा हो जाता है। तो वही वाली चीज नेक्स्ट जनरेशन के साथ होने वाली, जो भी नेक्स्ट जनरेशन आने वाली जो पीढ़ी यहाँ पे देख रही है उनको सिर्फ एक ही सलाह है कि भाई आपका समय बचाओ, आपका समय बहुत ही मूल्यवान है। आज अगर आपने सही जगह पे उसको इन्वेस्ट कर दिया तो भाई आपका इन्वेस्टमेंट बहुत कई गुना ज्यादा रिटर्न देने वाला है, क्योंकि आपके जनरेशन में बहुत ज्यादा कंपटीशन है। और हाँ, हमारे अभी देखो ये जो वीडियो है बहुत सारे लोगों ने देख भी लिया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि यहाँ पे भाई ज्यादा से ज्यादा कितने लोग देखेंगे। तो इसीलिए ये सब सोच विचार करने के बाद मेरा कंक्लूजन 2024 में खेती में होने वाले बदलाव की तरफ एक ही निकल के आता है कि भाई इससे भी बुरा हो सकता है, जरा संभल जाओ। मैं डराने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं सिर्फ आपको एक ही चीज बताने वाला हूँ कि भाई जितना भी समय आपको मिल रहा है खेती करने के बाद, जितना भी आपको समय मिल रहा है, एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटे, चार घंटे, कई दिन तो काम भी नहीं रहता है तो भाई पूरा दिन खाली रहता है, तो उस समय में कुछ ऐसी चीजें करने की कोशिश करो। भाई अभी ऑनलाइन का जमाना है, आज मैं भी आपकी तरफ पहुंचा हूँ, ऑनलाइन की तरफ से पहुंचा हूँ, कुछ ऑनलाइन बिजनेस हो गए, आप यूट्यूब चैनल खोल दो या फिर कुछ भी चीजें करो, ऑनलाइन मार्केटिंग, एफिलिएट मार्केटिंग, ये करो वो करो, कुछ ना कुछ दिमाग चलाओ भाई, प्रयास करो। दो बार गिरोगे तीसरी बार उठोगे। मैंने भी कई बार ट्राई किया तब जाके मुझे मुझे तो हिंदी भी नहीं आती थी अच्छे से, अभी कवर कर लिया। तो भाई मेहनत से सब कुछ संभव है, लेकिन मेहनत की तैयारी होनी चाहिए। अभी आने वाला जो जमाना है वो शारीरिक मेहनत से ज्यादा बौद्धिक मतलब दिमाग की मेहनत की ज्यादा जरूरत होने वाली है। खेती में भी वही होने वाला है। अभी देखो आप परिश्रम करके जो भी खेती कर रहे हो उसके अंदर नए नए यंत्र आ रहे हैं। पहले तो भाई खुला पानी देने में बहुत सारा शारीरिक मेहनत लगता था, अभी भाई ड्रिप इरिगेशन आ गया है, सिर्फ एक रिमोट का बटन दबाया तो भी मोटर चालू बंद होती है। तो इस तरीके से जो आपकी शारीरिक मेहनत के ऊपर जो भी आपका स्टेमिना बढ़ाने के लिए जो भी आपका कंसंट्रेशन रहता था वो उससे हटाकर अगर आप दिमाग के ऊपर, आपकी दिमाग की ताकत बढ़ाने के ऊपर नई जनरेशन अगर विचार करेगी तो आने वाला जो भविष्य है वो सुनहरा होगा। और करना पड़ेगा, होगा या फिर ये ला के देगा वो ला के देगा, ऐसा कभी भी नहीं होता है। हमारा भविष्य हमारे हाथ में होता है। मेहनत करोगे तो सौ टका आप अपना भविष्य सुधार पाओगे। कोई नहीं आने वाला, कोई आने वाला नहीं होता है। हर किसी को यहाँ पे उसी की पड़ी है, कोई दूसरे के बारे में विचार करने वाला नहीं। तो ये बात है आपको बहुत ही जरूरी है। आपका ये चीज बहुत ही मूल्यवान है, समय, इसको बचाकर आगे बढ़ने की जरूरत देखें। तो मेरे हिसाब से मेरा जितना छोटा दिमाग है उतने दिमाग से मैंने ये सब चीज़ें आपके सामने रखी है। आशा करता हूँ कि इसका कुछ ना कुछ तो फायदा आपकी ज़िंदगी में होने वाला है। इसीलिए वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई लाइक कर दो। और हाँ, अगर आप चाहते हो कि भाई मेरा कोई लड़का है वो आगे उसका डायरेक्शन है, पढ़ाई में भी देखना पड़ता है भाई। देखो अभी एक ज़माने की बात है, जब हम मेरा एजुकेशन चल रहा था, मैं ट्वेल्थ साइंस में था, तब मेरे मेरे जो भी क्लास में जितने भी लड़के थे वो सब के सब क्या लेना चाहते थे, इंजीनियरिंग। क्या तब इंजीनियरिंग का बहुत क्रेज था, दो दो तीन तीन लाख रुपए फीस रहती थी कॉलेज की, ठीक है, हमें इंजीनियरिंग करनी, हमें इंजीनियरिंग करनी, हमें इंजीनियरिंग करनी। लेकिन मैं और मेरा एक दोस्त था, वो हम दोनों मिलकर ही बोल रहे थे कि हमें बीएससी agriculture करना है। तो भाई हम जब बोले हमारे दोस्तों को, भाई हमें बीएससी agriculture करना, हंसने लगे वो, क्योंकि आईटीआई आईटीआई को लोग बहुत निचली नजर से देखते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग निचली नजर से देखते हैं। आप अगर अपने रिश्तेदारों में बोले ना मैं आईटीआई करता हूँ, तो बोलेंगे कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन वही बंदे कुछ ना कुछ कर लेते हैं। तो आईटीआई से निचले वाले स्तर को agriculture को तब के जमाने में देखा जाता था। Agriculture के कॉलेज के अंदर पूरा क्लास भी नहीं भरता था, दो पांच स्टूडेंट, छः दस स्टूडेंट ही रहते, वहाँ पे कोई फीस वगैरह मेरिट लिस्ट वगैरह नहीं होती थी। आज देखो, आज चित्र क्या है, आज मेरिट लिस्ट लग रही बॉस, इंजीनियरिंग की कॉलेज खाली पड़े और यहाँ पे agriculture कॉलेज भर भर के चल रहे। तो ये ये भी चलेगा, ऐसा नहीं वो नहीं चला सिस्टम तो ये कैसे चलेगा। तो इसीलिए आज का मतलब वर्तमान को देखकर डिसीजन लेने से अच्छा भविष्य का अनुमान लेकर अगर आप डिसीजन लोगे तो जिंदगी में कुछ ना कुछ कर पाओगे, ऐसा मैं बता रहा हूँ। अभी यूट्यूब का ट्रेंड भी जाने वाला है, क्योंकि अभी देखो बहुत सारे कंपटीशन बढ़ जाएगा। जैसा इंजीनियरिंग का हुआ वैसा यूट्यूब का भी होगा, खेती का भी हो सकता है भाई। हम आज तक खेती को उच्च मान रहे थे, अभी खेती एकदम निचले स्तर पे जाके बिजनेस को ज्यादा आगे ऊपर बढ़ रहा है। तो कौन से सेक्टर में हम क्या कर सकते हैं? और सबसे पहली बात, कार्य चालू करना है। अगर आप खेती कर रहे हो, आपके घर में बहुत सारे मेंबर है, तो भाई बहुत सारे मेंबर है खेती संभालने के लिए, आप कुछ ना कुछ निचला वाला जॉब या फिर कुछ भी जॉब करके बाहर पढ़ो, बाहर पढ़ने के बाद आपके दिमाग में आएगा हाँ ये चीज़ ऐसे, अगर आप कैपेबल हो तो आप ऑब्जर्व करोगे हाँ इधर मैं कुछ कर सकता हूँ, तो आप तुरंत साइड बदल बदल कर आगे बढ़ पाओगे। लेकिन जब अगर आप एक जगह पे ठहर रहोगे कुछ नहीं कर पाओगे। ये रियलिटी है। समय आपका घटता जा रहा है, बढ़ता नहीं जा रहा है। ये बहुत ही रियलिटी वाली बात है, इसलिए कुछ ना कुछ करो। थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन मैं ठहर नहीं पा रहा हूँ। तो यही वाली बात है कि भाई कुछ ना कुछ कीजिए, जो जॉब या फिर कुछ भी समय मिलता है तो सही समय पे सही डिसीजन लेना सीखो, वरना गड़बड़ा जाओगे। अभी देखो जिन जिन लोगों ने इंजीनियरिंग किया होगा, अभी उनके दिमाग के ऊपर क्या प्रेशर होगा। भाई पहले तो पढ़ाई में इतना खर्चा कर दिया, ऊपर से जॉब नहीं, जॉब नहीं तो बिजनेस भी कुछ कर नहीं सकते। तो अपना एजुकेशन इस तरीके से लो जो कि एक्चुअल में आपको काम आ सके, जो कि मेरी तरह मैं मेरे से उदाहरण दे रहा हूँ, आज मुझे भी कुछ फायदा हो रहा है उस एजुकेशन का, वैसे आपको भी होना चाहिए। यही एक कामना करता हूँ और इस वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। थोड़ा लंबा हो रहा है और भी बहुत सारी बातें बतानी है, लेकिन किसी और अन्य वीडियो में बताएंगे। तो एंड में 2024 में जो खेती में बदलाव होने वाले वो बहुत खतरनाक हो सकते हैं, और उस खतरनाक बदलाव के कारण हमें टिकना है तो भाई सिर्फ दिमाग चलाना होगा, बाकी कुछ नहीं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय Kisan.